नमस्कार, श्री कृष्णा, श्री राधे। बहुत बहुत स्वागत है आप सबका, देख रहे हैं ज्योतिष दिशा स्पेशल। मैं हूं आपके साथ आपका Astrofriend. आज एक ऐसी जानकारी हम देने जा रहे हैं जो अक्सर हम लोग किताबों ताबों में पढ़ते हैं, भ्रांतियों में पढ़ते हैं। ये सही है या गलत, आत्माएं पीपल के पेड़ से ही क्यों जुड़ी होती हैं? बेहद रोचक जानकारी। आत्माओं का संबंध पीपल के पेड़ के साथ कैसे है, किस रूप में है, इस पर हमने थोड़ा सा शोध किया और शोध करके हमने कुछ निकाला है। हम सबको पता है कि पीपल का ही एक पौधा ऐसा है, पीपल का ही पेड़ एक ऐसा पेड़ है जो 24 घंटे ऑक्सीजन देता है। <coughs> ठीक, 24 घंटे ऑक्सीजन मिलता है। एक मान्यता के अनुसार और कहीं ना कहीं सच्चाई भी है, जो आत्माएं होती हैं वो घुटन में होती हैं, उनको सांस लेने में दिक्कत होती है। इसलिए लक्षणों में हमने एक लक्षण ये भी दिया था कि जिस पर आत्माओं का प्रभाव होता है वो लंबी लंबी सांसें लेता है, उसकी सांस फूलती है बहुत ज़्यादा, क्योंकि ऑक्सीजन की कमी होती है उनके साथ। तो पीपल के पेड़ के पास उनके रहने का एकमात्र मतलब यही है कि उन्हें भरपूर मात्रा में ऑक्सीजन मिलता है। दूसरी चीज, भगवान श्री कृष्ण ने गीता में एक बात बहुत स्पष्ट बोला था कि वृक्षों में मैं पीपल हूं। भगवान कृष्ण का वास माना जाता है, होता है, इसलिए भी संभवतः आत्माएं मुक्ति के निमित्त उनके शरण में रहती हों और उस वृक्ष पर अपना डेरा बसेरा बना लेती हूँ। यह सच है कि पीपल का पौधा आत्माओं के लिए सबसे अनुकूल स्थल होता है, सबसे सकारात्मक स्थल होता है। जिसकी कुंडली में प्रेत बाधा या प्रेत पीड़ा का योग होता है, ऐसे लोगों को जिंदगी में भूल करके भी पीपल के पौधे के इर्द गिर्द अपना मकान फ्लैट नहीं लेना चाहिए, अन्यथा उनके ऊपर इसका प्रभाव नकारात्मक रूप में पड़ सकता है, पड़ जाता है। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपके साथ भी दिक्कतें और अनहोनियां हो सकती हैं और आपको फिर बचने का कोई मौका नहीं मिलेगा। एक मान्यता के अनुसार विश्वकर्मा प्रकाश और वास्तु के अनुसार जिस घर की रसोई तक पीपल के पौधे का जड़ पहुंच जाता है उस घर का वंश नहीं चलता, उस घर के सभी लोग एक दिन एक न एक दिन मर ही जाते हैं।
तो देखिए, महसूस करिए और अपनी कहानी भेज दीजिए haunted triple zero eight at Gmail dot com. जी हाँ, बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद। आपकी मेल का हम वेट करेंगे, डरिएगा मत और इस सीरीज़ का हिस्सा बनने के लिए मेल करिए और मेल करने में अपना फ़ोन नंबर ज़रूर डाल दीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद आप सबके इस दिव्य प्यार के लिए। अपने Astrofriend को अनुमति दीजिएगा, देखते रहें ज्योतिष दिशा। नमस्कार।
आचार्य विश्व प्रसिद्ध ज्योतिषाचार्य संतोष संतोषी जी ने अपने तेरह वर्षों के कठोर रिसर्च के बाद आप सबके खुशहाल जीवन के लिए लाए हैं एक अनमोल उपहार, ग्रहदीप। समस्त प्रकृति की शक्ति को अपने अंदर समेटे ये ग्रहदीप आप सबके जीवन में पूरी तरह से खुशियां ला सकता है। कैसी भी दशा, कैसा भी ग्रहों का हो दुष्प्रभाव, बस एक ग्रहदीप आपके जीवन को भर देगा खुशियों से। हर समस्या के लिए अलग अलग ग्रहदीप, जैसे नौकरी के लिए सूर्य ग्रह दीप, व्यापार के लिए बुध ग्रह दीप, संतान के लिए संतान गोपाल, धन हेतु महालक्ष्मी, कर्ज कोर्ट विवाद मंगल ग्रह दीप, मॉडलिंग और एक्ट्रेस बनने के लिए शुक्र ग्रह दीप। तो अगर आपको भी खुशियों की चाह है, मंगवाइए अपना खास ग्रह दीप। दीप एक, खुशियां अनेक।